और दिल्ली एन सी आर में आतिशबाजी के बाद प्रदूषण, दिल्ली एन सी आर में प्रदूषण का स्तर जो है वो बेहद खराब हो चुका है। कई इलाकों में ए क्यू आई लेवल चार सौ के पार पहुंच गया और ये तस्वीर तब सामने आई जब दीपावली पर देर रात जमकर आतिशबाजी हुई। हालांकि ये जो दौर है वो धनतेरस से ही शुरू हो गया। ये दो तस्वीरें देखिए और समझने की कोशिश कीजिए कि किस तरीके से दीपावली पर जो जमकर आतिशबाजी हुई है उसके बाद सोमवार की सुबह की ये तस्वीरें हैं जो अपने आप बताने में काफी हैं कि किस तरीके से दिल्ली एन सी आर की फिजाओं में जहर घुल गया। और इसका अहम कारण है कि दिल्ली वालों ने जमकर आतिशबाजी की। दिल्ली में एक बार फिर से प्रदूषण बढ़ने की आशंका जो है वो भी दिल्ली के मंत्री जता रहे हैं।
नहीं, देखिए, अपील करने का फायदा हुआ है कि आज लोगों ने अपने आप लोगों ने पटाखे नहीं जलाए, लेकिन जिस तरह से हुआ है और तीनों राज्यों में, क्योंकि भाजपा चाहती थी पटाखे जले और तीनों राज्यों में पुलिस भाजपा के पास, परिणाम हमारे सामने है।
दीपावली के बाद की पहली सुबह ने एक बार फिर धुंध की चादर ने वातावरण को अपनी आगोश में ले लिया है। इस समय मैं मौजूद हूँ ग्रेटर नोएडा वेस्ट के नोएडा एक्सटेंशन में, जहां आप तस्वीरों में साफ देख सकते हैं कि जो धुंध की चादर है ये बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है, क्योंकि ये कल तक जो मौसम था बारिश होने के बाद में वो बेहद साफ हो गया था, लेकिन जो उसके बाद में जिस तरीके से दिवाली पे आतिशबाजी की गई है उसके बाद में जो प्रदूषण का स्तर है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। यानी कि जो प्रदूषण का स्तर है वो करीब साढ़े तीन सौ के पार पहुंच गया है। सामने तस्वीरों में जो आप देख रहे हैं ये बिल्डिंग जो हाई राइज बिल्डिंग है ये करीब यहाँ से करीब तीन सौ से चार सौ मीटर दूर है, लेकिन जो साफ तौर पर दिखाई नहीं दे रही है। वहीं जो सामने जो पार्क हैं, पार्कों में जो लोग यहाँ पर आते हैं मॉर्निंग वॉक के लिए वो यहाँ पर नदारत हैं, क्योंकि जिस तरीके से प्रदूषण का स्तर जो बढ़ा है वो कहीं ना कहीं लोगों पर इसका सीधा असर दिखाई दे रहा है। जिस तरीके से पिछले दिनों प्रदूषण का स्तर जो काफ़ी बढ़ गया था उसके बाद में लोगों को काफ़ी तकलीफ़ें हो रही थी, लेकिन कल पटाखों के बाद में चलाए जाने के बाद में फिर वही कमोबेश यही स्थिति हो गई है। लोगों को सांस लेने में तकलीफ हो रही है, वहीं लोग जो है वो घर से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। वैसे ज़्यादातर ऑफिसेज़ की छुट्टी है, लेकिन जो ट्रैफिक है वो भी सड़कों पे बहुत कम है, लेकिन और जो इंडस्ट्री है वो भी बंद है। बावजूद इसके जो प्रदूषण का स्तर है ना वो काफ़ी हद तक बढ़ा हुआ है, क्योंकि बताया यही जा रहा है कि जिस तरीके से जो लोगों ने जमकर के रात में आतिशबाजी की है उसका कहीं ना कहीं असर जो है वो आसमान और वातावरण में दिखाई दे रहा है। अब बावजूद इसके कि तमाम तरीके की पाबंदियों के बाद भी जो लोग हैं वो अब जो आतिशबाजी करने से आ, मान नहीं रहे हैं। लगातार आतिशबाजी हुई है, कई घंटों की लगातार आतिशबाजी के बाद आसमान का जो वातावरण में जो प्रदूषण है उसका स्तर बढ़ गया है। फिलहाल कहीं ना कहीं हम लोग इस चीज़ के लिए स्वयं ही जिम्मेदार और जागरूक होना पड़ेगा, क्योंकि जब तक अगर हम खुद से अगर कोई स्टेप नहीं लेंगे तो इस तरीके का जो माहौल है, जो वातावरण में जो प्रदूषण का स्तर है वो लगातार बढ़ता रहेगा। कैमरा पर्सन संजय राहुल के साथ में मोहम्मद यूसुफ, ग्रेटर नोएडा, news twenty four.
देश की राजधानी दिल्ली में लगातार प्रदूषण का स्तर लगातार बढ़ता जा रहा है। ऐसे में दिल्ली के अलग अलग इलाकों में जिस तरह से कल दिवाली का जश्न मनाया गया है, उसको देखते हुए प्रदूषण का स्तर भी लगातार बढ़ता जा रहा है। इस वक्त हम मौजूद हैं ग्रेटर कैलाश में और यहाँ पर अगर बात की जाए प्रदूषण की तो स्तर लगातार बढ़ता जा रहा है। इस वक्त हम तस्वीरों के माध्यम से हम दिखाने की कोशिश करेंगे किस तरह से प्रदूषण का स्तर लगातार बढ़ा हुआ है और नोएडा हो, दिल्ली एन सी आर हो, सभी जगहों पर एन सी आर में स्तर लगातार बढ़ता जा रहा है। गुरुग्राम की बात की जाए तो एक सौ बावन एक्यूआई लेवल पहुंच चुका है। आई I T Delhi की बात की जाए तो तीन सौ सत्रह पहुंच चुका है और नोएडा की बात की जाए तो दो सौ नब्बे, एयरपोर्ट टी टू टर्मिनल की बात की जाए तो तीन सौ आठ, इसके साथ साथ लोधी रोड दो सौ उनचास, दिल्ली की अगर पूरी बात की जाए तो दो सौ छियासी पहुंच चुका है। तो ऐसे में दिल्ली सरकार की तरफ से हर कोशिश की जा रही है, ग्रैब फूड लागू किया गया है, बाहरी जो भी एसेंशियल सर्विस से जुड़े हुए ट्रक या बस नहीं है उनको आने के लिए पाबंदी पूरी तरह से लगाई गई है। दिल्ली सरकार की तरफ से कोशिश की जा रही है, लेकिन कल जिस तरह से दिल्ली एन सी आर में पटाखे जलाए गए हैं उसको देखते हुए लगातार प्रदूषण का स्तर बढ़ता जा रहा है। कैमरामैन कालीकांत के साथ दीपक दुबे, news twenty four Delhi.